नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको अमरूद की पत्तियों से मिलने वाले कुछ फ़ायदों के बारे में बताने वाली हूँ। शायद ही कोई ऐसा हो जिसे अमरूद खाना पसंद ना हो। स्वादिष्ट होने के साथ ही ये सेहत से भी भरपूर फल होता है। पर दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि अमरूद के साथ ही अमरूद की पत्तियाँ जो होती हैं वो भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती हैं। दोस्तों, अमरूद की पत्तियां जो होती हैं उसमें एंटीऑक्सीडेंट, एंटीबैक्टीरियल गुण और एंटी इन्फ्लामेटरी गुण प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। यह हमारी त्वचा, बाल और स्वास्थ्य की देखभाल के लिए बहुत ही लाभदायक मानी जाती है दोस्तों। तो आज मैं आपको बताती हूँ कि आपको इसका सेवन अपनी स्वास्थ्य समस्याओं के लिए किस तरह से करना है। इसकी जानकारी जानने से पहले सबसे पहले तो एक निवेदन उन लोगों से करना चाहूँगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं। कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारी सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया कि अमरूद की पत्तियां जो होती हैं वो हमारी त्वचा, बाल और स्वास्थ्य की देखभाल के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभप्रद मानी जाती हैं। दोस्तों, आपको इसे अपने बालों में कैसे अप्लाई करना है मैं आपको पहले इसके बारे में बताती हूँ। दोस्तों, बस आपको इसकी पत्तियों को पानी में डालकर अच्छी तरह से उबालना है और फिर इस पानी को ठंडा करके अपने बालों और जड़ों में अच्छी तरह से लगाना है दोस्तों। फिर कुछ समय बाद बालों को वॉश भी कर लीजिए। इस तरह से अमरूद की पत्तियों का अपने बालों में प्रयोग करने से आपके बाल मुलायम तो होंगे ही, साथ ही काले भी होंगे और मजबूत भी बन जाएंगे दोस्तों। वहीं दोस्तों, अमरूद की पत्तियों का उपयोग आप अपने पिंपल्स को ठीक करने के लिए भी कर सकते हैं। इसे इस्तेमाल करने के लिए अमरूद की पत्तियों को पीस कर इसका एक पेस्ट बना लीजिए और फिर पिंपल्स पर रात को सोने से पहले लगाकर सो जाइए इसको। इससे दोस्तों आप देखेंगे कि आपकी पिंपल्स धीरे-धीरे ठीक होने लग जाएंगी। वहीं दोस्तों, आप अपने मुंह के छालों से परेशान हैं और इसके लिए सब कुछ आजमा चुके हैं तो अब आप इसके लिए अमरूद की पत्तियों को भी एक बार आजमा कर देखिए। इसके लिए दोस्तों सिर्फ आपको अमरूद की कोमल पत्तियों को तोड़ना होगा और उन्हें धोने के बाद इन्हें चबाइए दोस्तों। इससे दोस्तों आपको दो से तीन दिन में ही बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, आपको हमारे द्वारा दी गई यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।